जीनों ने हमें सर्देश किया कि विद्या बिना मती गई, मती बिना गती गई जीनों ने तमाम महुझनों की आत्माव को जाना, ऐसे महात्मा जोधी बारा उखुले, जीनों ने आरक्षन में सबसे पहिए हमें तवज्जो दिया, ऐसे राजर सी शाहु महाराच। जीनों ने अपने चार बच्चे इस नालायक समाज को लायक बनाने के लिए पुर्बान करती। ऐसी माता रमाई, बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया को, जब मैंने अपन आपन में फोजा, तो मुझसे बुरा न मिलिया को, ऐसे कभी। अभी ऐसा चाओ राज मैं जहां मिले समन को अन, छोटा बडा सब समा तब जाके रहदास रहे प्रसंद। ऐसे रभीता चाओ और इस देश के धरती पर जडवे उन तमा महा भुर्सों को, मैं त्रिवाद, अभिवादन करता हूँ, नमन करता हूँ साथी साथ, आज आप लोग जो यहाँ, वी सो रतना क्योंकि मैं भारत रतन नहीं कहूँगा, क्योंकि आज का पिली दंटे वालों को दिन भारत रतन गिया जाता है। इसलिए मैं भी सो रतन होती सत्व भारत के रचाईता आवर उस हिंदू संसकर्ती को लाध माड़के इस देश से इस आडवरवाती करबा कांड़ी सप्पेदा को भगाने वाले। या इस देश के सूसी थप्री मैलाव बच्चों के अठिखारों का स्वाच्चर करने वाले। बोदी सद्वो परपुचे बाबा साब आपेटर इसकी 127 की जहनती दिमित मैं आप सभी को आर्दिक अभीनादन करता ह। साथियों मैं आप लोगों को बहुत ज्यादा समय बोर नहीं करूंगा। क्योंकि यहां इससे पहले काफी वोकता आ चुके और राचाहे कितने वोकता यहां होगे। और मैं मुझे और भी दो कारेकरव को जाना है। इससे पहले एक कारेकरव को पर आया हूँ। इसलिए बहुत कम समय मैं अपनी बात बुरी करने की बुरी-बुरी कोशिश करूंगा। क्योंकि यहां सभी लोग विद्वान है। ऐसा मैं मानता हूँ। और साथी साथ मैं यह रमाई, साभीत्रियाई जैसी माताओं का भी धन्यवान करता हूँ। कि आप जो यहां पर आये और इस प्रोग्राम की सपेता की लाज रखी। यह तो मैं समझता कि देली में सचने रमाई है और साभीत्रियाई जैसी कोई मैंडा ही नहीं है। दोस्तों, जैसे आत्मों जानते हैं कि दो तारिक को एक डेस में आन्नोरन हुआ था और वो आन्नोरन सच में एक एक डियासिक आन्नोरन हुआ। चाहे जिसने भी इस आन्नोरन का हायोजूं किया हो। चाहे वो निकमा, तल्ला, भरुआ। जैसे भी ऐसे भी लोग हो सकते हैं। लेकिन मैं उन लोगों को भी सेलुट करता हूँ। जैसे भी कहता हूँ, इस मंच के मात्यां से, क्योंकि उस कारक्राम उने देश में एक क्रांती लाए। और देश में क्रांती ऐसी नहीं कि आपने देखाऊंगा कि दो तारिक को सेटूल कास्ट के साथ, अगर OBC खड़ा नहीं था, तो दस तारिक को इन जन्ने में धारी, एंटी में धारी लोगों के साथ OBC खड़ा नहीं था। आपने देखाऊंगा, इसका मतनल है कि देश में पेहने करांती आए। लेकिन यहीं क्रांती मंटक आयों के सबए किस देश में आई थी। मैं बाबा सहाब की बात न करते हुए बाबा सहाब के विचारों की बात रखूंगा क्योंकि मैं बाबा सहाब को मानता नहीं मैं बाबा सहाब की मानता हूँ इसलिए यही जो एकता इस देश में जो भाईचारा की बाट इस देश में मंडल कमिशन आयोग के द्वारा इस देश में भाईचारा इस्ताफित करने की कोशिच की डेए थी अबर मन्वर कांशीराम साभ नोज डेश में नारा दिया था मंडल आयोग लागू किरो वर्ना कुर्सी खाली करो और हुन तमά मैं परम ऑबीशी ओट गरो कास के लोगों को मान्देवर कांसीराम साब ने चोड़ीने का काम, एक धागे में फीरोने का काम मान्देवर कांसीराम साब रेकिया। लेकिन हुआ क्या। क्या S.E.S.T.A. कांग्रेस ने ही हमारे सवरक्षन के लिए लागू किया था प्रस्में। या फिर उससे पहले नाइंटी फिप्टी भायों में सिविल सर्विस एक्ट कुछ लाग था। सिविल प्रोडेक्शन एक्ट इस देश में बाबा सहाब ने सविदान में इंकुरूट किया था। लेकिन होई SCST Act वर सकंपक्त कांग्रेस को निस देश में सेटुल कास्ट के लिए लागू करने की क्या ज़रूरत परी। सोच ने की बात है। लेकिन इस कंपक्त कांग्रेस ने इसनी SCST Act का हमें टॉली पॉप दिया। क्योंकि हमारे साथ हमारा ही भाई ओभी सी आ रहा था। और जब हमारा भाई ओभी सी हमारे साथ आ रहा था। और जिस देज इस देज में पाउजन समाज की संकर्पना पूरी होते हुए इन बंदुवादियों ने देखा तो इन्होंने SCST Act ने यान लागू किया और हमें फिर से उपीसी से दूर किया और दूर बाटने का काम करने के साथ साथ हमें कभी एक नहीं होनी दिया। यह है SCST Act हमें सोचने और समझनी की बात है। हम लोग भक्तन बनकर अनुयाई बने। पाबा साहब को भक्तों की जरूरत नहीं थी। जही है कार लगाने वालों की जरूरत नहीं थी। बाबा साहब को अनुयाई ओ की जरूरत थी। क्यूंकि Karl Marx जब मरा तो उसके साथ उसके कितने अनुयाई थी। और बाबा साहब जब 6.जेमर 1956 को इनका महा पर ही निरौर हुआ, तो बाबा सहाब के भग तो लाखों में थे, लेकिन लाखों में होने के बाद, आज बाबा सहाब के कारवे को पीछे लिजाने में हीनी नाराइको कार थे, ये सुझने की बाद है, कि हम लोग बाबा सहाब के भग तो बनें, पूरी जिन्दकी भर उसने बाजू में उसकी जोपनी वाले घर में परिवार लेता था, कभी उसने देखने की कोशिस नहीं किया, कि कमारा उसके घर तक भी देखने की कोशिस नहीं किया, तीर्चे कूँ अपने ओफीस, ओफीस से घर, घर से बीमी, फिर से ओफीस, फिर से ओफीस, फिर से ओई, लेकिर रिटार्मेंट के बाद उसे धंब की जब रत होती है, चलो गुद्धा की हो, या फिर उसे फिर बाबा साहब का विशन्याद आता है, बेबेग्ट कुशो साइटी क्या, क्या है बेबेग्ट कुशो साइटी, सिर्फ आपकी जेव खाली होनी चाहिए, या फिर आपने उस साइटी में टाइल, टैलन, ट्रेजर दे और पाइसा देकर अपने हाथ उपर करके जॉब तरी से खसके निकले तो यह आपकी पैपक्तु सोसाइटी नहीं हो तो मैं गरनाता साथी ओर हमारी कि अपने देखा होगा कि 2004 में इस देख के लोगों की आप खुलती है क्योंकि इस देख में नाचाय संसा से बड़ी बीजेपी 2004 में आती है और केंटी है कि सविदान समीक्षा तब जाके इस समाज के मुर्दों की आँख खुलती है बोले सविदान समीक्षा तो भाई यह हम नाली से लेके एसी तक पहुचे निरसे एसी से लेके नाली तक पहुचिने हो लिगा नहीं गलत है विरोज की है इस समाज है फिर उसके बाद वो बीजेपी में बीजेपी के नुमाई ले कहिते हैं कि हम इस देश में दीरंगे की जगर क्या लाएंगे भागवाला है फिर लगता है भाई यह तो समराण असका का जो काल था साहर ऐसे ही कीठा है क्या होगा सोचने की बात है भी रोल का एक एजेंट आता है कि सवसाथ पूरे होने पर आप क्या करने वाले इस देश को हिंदुनास्त भोसित करना है अगर मैं बहुत जादा पकारो बोर करो भोल दीजिएगा ओगे सब लगा था तो एक्च्वाल पाच मेट लूगा उसके बाद आप सोच सकते कि 2007 से 2007 से इस देश के तमाम उन छेतरिये पार्टियों को चुना गया मॉका दिया लिया औरूं देने के बाद ऐसे क्या चमतकर होते हैं कि 2014 में भाच्वा का फ outta ृ ‫ खिलते हैं और ऐसे फुल खिलता है कि मुझेले का काम नेता ही ह Wahly निए चाए आध प्लेंट में जाए ट्रेंड में जाए जहां जाय जहां जाय आप देखेंगे कि वहाँ पर भार्षपा के किसी भी इंसान की कोई तारिख करते हुए दिखाई नहीं देगा लेकिन फिर भी भार्षपा आई रही है और 2014 में इस देश के सविदान को छेरे हो जाता है और इस देश के सविदान को छेरेने के बाद वो लोग इस देश को हिदू राष्पा बनाने की पूरी-पूरी तयानी कर ली जाती है वो कैसे अगर वो लोग कहते हैं कि इस देश को इस देश के सविदान को अगर बना नहीं जाता तो मैं उन लोगों को बुर्ग समझूगा क्योंकि 2014 पर ही इस देश की जो मुख्य संतल्पना है कि ये देश धर्म निर्पेक्षता पर आदा रिक हमने सभी धर्मों की जट करनी है माल सम्माल करना है और उसी धर्म निर्पेक्षता पर आगात करते है और धर्म निर्पेक्षता पर आगात करके इस देश में पंत निर्पेक्षता कान लाते है धर्म निर्पेक्षता की जगे ये लग क्या कर किया है और पंत निर्पेक्षता लाया अगर धर्व निर्फेक्स का होता, तो क्या ये जेस हिंदू राश्ट्रा बन सकता है? नहीं बन सकता, लेकिन ये देश में अगर पर्द निर्फेक्स न लागू होती है, तो इस देश को हिंदू राश्ट्रा बनाने से आप हम कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि धर्व एक होगा बाकी उसकी साखाये हैं यह सत चाहिए और आपने भेगा होगा कि बीजेपी ने इतना अच्छा चम्मत करें इतना अच्छा एजूमेंट कर लिया कि हर जगह मोधी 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 चवरा है यह बोलने की बात है सर मुझे ब्लीच बोलने दीजिए अग आपका आप सवराग अजब के काल को तुम मिटा दिया गया आप गुली की केती नहीं है इस देश में कईले का मचलेत है कि 2014 से एक गेट चालू हुआ और जब 2014 से गेट चालू हुआ तो 2019 में भी ये दक्ता परटने की तैयारी बे है क्यूंकि अक कौटर फाइनल था तो 2019 सेमी फाइनल होगा, और सेमी फाइनल के बाद जो सेमी फाइनल जीतेगा, उसी का फाइनल होगा, उसी की ट्राफी होगी, और ये लग दोजार पचीस के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि उने एवनका उदेश दिख रहा है, कि इस देश को ही तुम राष्ट बना। और आप लोगों को क्या दिख रहे हैं, वेल एजुकेसन और वेल कॉलिफकेसन में क्या दर देख रहे हैं, आप अपने बच्चे को क्यों पढ़ा रहे हैं, कि आपका बच्चा 10, 20, 50, 1000 की नवगरी करें, और बाद में वो आप उसकी साधी करें, और आपको उसके लिए 50,00,00 क्रोर क्रोर उपे की बिल्टिक बनाएं, और बाद में उसके बाद आपको आपके पुरा पे में आपका इस्टोर रूम दिखाएं, और मकमल उपे के घर्दे पर कोन सो हैं, आपका बच्चा, और आप सोचो कि आप लाकों का घर जिस बच्चे की लिए तःयार कर रहे हैं, जिस बच्चे के भविसे की बात कर रहे हैं आप यहां, वो बच्चा आपको इश्टोर रूम में रखने वाला है, या फिर क्या करेगा? उर्धास रम में भीजेगा, इस देश में उर्धास रम की बहुत ही जादा उरद्धी होगी है, सुचो, क्या बात कर रहे हैं, मैं ए अगर समझी कीजिए, तम जाकर अगर आप अपने बच्चे को वे एजुकेशन देटे, तो सच में आपका बच्चा इस सभा में, इस कारेकरम में मवजुद होता, लेकिन आप अपने बच्चे को वेल एजुकेटेट नहीं करते हैं, वेल कौलिफाइट करते हैं, यह समग चाहिए, आप लोग अपने ही यह अपना कट्डा फूद रहे हैं, यह में आपको सोसाइटी नहीं, तो साथियों, मैं आप रपसे गुजरिस करना चाहता हूँ, इस देश में सबसे पड़ा मुद्धाई ही है, जो आपने परशा देखा हूँ था, और आने वाले समय में, ह विरौद करके भी हमका दहात करने वाले हैं, राम लिल्ला मेतान में, एसलिए मैं आप लोगों से भुजरिस करूँगा, कि आप लोग हमें कन्ने से कन्ना मिला कर, हमें साथ देंगे, और हमें समय समय पर मार्ण दर्सन करेंगे, और खुलके विरौद करेंगे, क्योंकि प्रक बाबा स्हाब आमबेट करने अपने चहेंदे बेटे राज रपन की लास को लाग कर बाबा साथ लंगन गये और लंगन क्यों गये ताकि कांदी एंड कमपनी हमारे हाँ कादिकारों का हनद ना कर सके और हमें मैं ये कहानी बताब को और इसके साथ अपनी बात रख रहे हुआ खत्म करूंगा जब बाबा साथ लंडन से आते हैं तो बाबा साथ के करीबी नानक्चर रत्व पुस्ते हो कि बाबा साथ आपने लंडन से क्या लाया मुझे तो लगा कि बाबा साहब लंडन गे तो बहुत सारा कुछ लाया होगा बेग भर के लाया होगा बहुत सारी चीजी नहीं होगी लेकिन बाबा साहब रत्तु से कहते है कि ये रत्तु मैंने लंडन से एक वोट लाया क्या लाया एक वोट लाया और एक वोट रत्तु साब कहते रुत्य को कि ये दानक्चर ये वोट नहीं है वो सस्त्र है जो हर राणियों के पेट की नजबंदी करेगा और गुन राणियों की नजबंदी करेगा जो राणिया राजा पैदा करती थी आप ये वोट हमारा राजा पैदा करेंगा और इतने मुसिबतों के सार बा और उस वोट का अधिकार दिया और आज उस वोट का उससे बढ़े के बाबा साब ने समझा कर दिया कि ये साथियों, ये बहु जोनों, ये मेरे समाज के लोगों, ये वोट नहीं है, ये आपकी बेटी और बहु है, बेहन है जिस बढ़ आप अपने बेटी को किसी तरू, किसी चोर, कोई उचक के लफंगे को नहीं पियाते हैं, उस परकार आपको इस वोट को भी नहीं पियाते हैं आपको परतकर इस वोट को देना हैं लेकिन आज आपने देखा होगा कि आपके वोट का EVM के मात्रें से सीधे-सीधे भलतकार किया जागा है इसलिए मैं आप लोगों से घुजारिस करता हूँ कि आप लोग EVM को दहन करने में कंदे से कंदा मिला कर इस देश में इस वाश्चुल्यकी आंगलन को सफ़न बनाने में हमें स्योग करेंगे और किसी भी प्रकार से समाज में असमवैधानिक प्रकार का महवलना पैदा करें ताकि हमारे लोग जेल जाए मैं ऐसे आप लोगों से कुझारिस करूगा धन्यवाद जैभी जैवाद